बॉलिवुड की क्वीन कही जाने वाली आक्ट्रेस कंगना रनौत ने हाल ही में कहा है कि वो मा बनना चाहती है कंगना का कहना है कि उनके अंदर अब मा बनने वाली फीलिंग्स आती है एक बात चीत के दोरान कंगना ने कहा है कि मुझे लगता है कि अब मैं आत्मनिर भर हूँ इसके आगे वो कहती है लेकिन जब आप उम्र के दूसरे दशक के आखरी वर्षों में होते हैं तो कही न कहीं आप के अंदर मा बनने की भावना आने लगती है फिर आप ज्यादा महसूस करने लगते हैं कि मुझे बच्चे चाहिए इसके बाद कंगना कहती है कि उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि वो भी कभी ऐसा कहेंगी लेकिन वो कहती है कि अगर मैं ये बात शेयर नहीं करती तो मेरे लिए मुश्किल हो जाती कंगना हमेशा हर मुद्दे पर अपनी बेबाक राय रखती है चाहे फिर वो मामला रितिक रोशन से जुड़ा हो या फिर अवोर्ट फंक्शन को लेकर कंगना किसी भी सवाल का रिप्लाई ऐसे करती है जो दर्शाता है कि उन्हें किसी की बात से कोई फर्क नहीं परता है हाल ही में कंगना ने एक राम वोक के दौरान बेबाकी से कहा था कि ना तो मैं अवोर्ट फंक्शन में जाती हूँ और ना ही मुझे कोई फर्क पड़ता है कि कोई भी अवार्ड जीते कंगना ने कहा था कि I don't care खेर कंगना के बारे में एक बात तो कहनी होगी B-Town में बिना किसी Godfather के अपना एक अलग मुकाम बना कर उन्होंने खुद की एक अलग पहचान बना ली है तीन बार नाशनल अवोर्ड विनर कंगना रानी लक्षमी बाई फिल्म में नजर आने वाली है अभी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और अभी चानल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चटपटी नियूस देखने के लिए फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ बाई बाई